जय Hind to all my dear students and their respected parents. अभी के प्रेजेंटली अगर मैं बात करूं तो सबसे ज़्यादा जो कमेंट्स हैं वो ये हैं कि सेकंड राउंड में जाने के लिए इतने Marks हैं और हमें कौन से स्कूल्स को चूज करना है। ठीक है, देखिए आज मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात कर लेता हूं क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो इस टॉपिक पर बात नहीं करना चाहते हैं कि यार Marks कम हैं, बच्चा डिमोटिवेट हो जाएगा, पेरेंट्स डिमोटिवेट हो जाएगा। डिमोटिवेशन की ऐसी कोई चीज़ है ही नहीं उसमें। बस ये है कि हमें उस चीज़ को समझना पड़ेगा कि जिन बच्चों के Marks सिक्स्थ क्लास में डेढ़ सौ, वन फिफ्टी हैं, वन एट्टी हैं, टू ट्वेंटी हैं, ठीक है, या फिर नाइन्थ में टू एट्टी Marks हैं या थ्री हंड्रेड Marks हैं या थ्री वन जीरो Marks हैं या थ्री ट्वेंटी Marks हैं, उनके लिए क्या ऑप्शन सही है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। तो सिक्स्थ में जिन बच्चों के Marks डेढ़ सौ से दो सौ बीस के बीच में है और नाइन्थ में और जिन बच्चों के Marks दो सौ साठ, दो सौ अस्सी है या तीन सौ बीस तक के बीच में है जनरल defence कैटेगरी वालों के लिए, उनके पास अभी दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन तो यह है कि अगर आप आगे के राउंड्स में जाना चाहते हैं सेकंड, थर्ड या फोर्थ में, तो आपको देखो मैं मैंने पेरेंट्स के लिए परेशान ना हो सारी चीजें प्रोवाइड कर रखी हैं। क्लास सिक्स्थ में राउंड वन की cut off government Sainik school की आपको प्रोवाइड कर दी, क्लास सिक्स्थ की E-Counselling राउंड वन की cut off new Sainik school की आपको प्रोवाइड कर दी, क्लास नाइन्थ की कट ऑफ राउंड वन की आपको प्रोवाइड कर दी। राउंड वन में कितनी सीट्स कैसे फिल होंगी और राउंड टू में हमें स्कूल्स को चूज करने से पहले कैसे पता करना है कि कौन-कौन सी किस, किस स्कूल में सीट फिल हो चुकी है और किस स्कूल में राउंड वन के बाद भी हमारी कैटेगरी की सीट बची हुई है, ये भी मैं वीडियोस में आपको बता चुका हूं, सारी चीजें दे चुका हूं। अगर आप राउंड टू में या थ्री में जाने का सपना देख रहे हैं तो आपको इन सारी वीडियोस को देखना पड़ेगा। एक अपनी लिस्ट बनाओ और सिर्फ उन Sainik School को या उन न्यू Sainik School को चूज करो जिनकी राउंड वन की कट ऑफ आपके Marks से दो, चार, पांच या दस नंबर ज्यादा है। बस अगर दस से पंद्रह नंबर तक कट ऑफ ज्यादा है किसी स्कूल की राउंड वन की आपके Marks से, तो आप सेकंड या थर्ड राउंड तक का वेट करिए, क्योंकि फोर्थ फिफ्थ राउंड तक में सीट बचेंगी या नहीं बचेंगी इसका कोई पता नहीं है। जिन बच्चों के डेढ़ सौ से दो सौ Marks या दो सौ बीस के Marks के बीच वाले बच्चे हैं या दो सौ तीस वाले बच्चे हैं, दूसरा उनके पास ऑप्शन ये है कि पेरेंट्स का जो अल्टीमेट गोल है ना, वो अल्टीमेट गोल क्या है कि यार ट्वेल्थ में पढ़ते हुए एनडीए में एज अ ऑफिसर बच्चा जाएगा और उसकी जो रेशियो है, जो परसेंटेज है वो बहुत ज्यादा है। आर्मी में जाने का Sainik School एंड नहीं है, Sainik School सिर्फ एक सीढ़ी है, ठीक है। Sainik School सिर्फ एक पहली सीढ़ी है आपके कहां जाने का, आर्मी में जाने का। उसके बाद आपके पास आरएमएस भी है, आपके पास आरआईएमएस भी, RIMC भी है, आपके पास सैनिक नाइन्थ और आरएमएस नाइन्थ वो भी ऑप्शन है। उसके बाद टेन प्लस टू के बाद देखेंगे तो आपके पास एक्स ग्रुप है, वाई ग्रुप है, एनडीए है, फिर आपका टेस एंट्री है, एनसीसी एंट्री है, ठीक है, एफकेट है, सीडीएस है। ये सारे मौके हैं आर्मी में एज एन ऑफिसर जाने के।
सारे मौके हैं। Sainik School यहां पर है, ये रहा। तो Sainik School में इस बार एडमिशन ना या नंबर ना आने का बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि आर्मी में जाने का एक अच्छा, हमें एक अच्छा अपने करियर को चूज करने का जो सपना था वो बर्बाद हो गया, खत्म हो गया। दो लाख बच्चे से पे, पेपर दिया था, कितने बच्चों ने फॉर्म भरा होगा, कितने तो पेपर देने ही नहीं पहुंचे। क्लास सिक्स की बात कर लूं तो लगभग लगभग एक लाख इक्यावन हजार दो सौ सैंतालीस बच्चे अप्रोक्सीमेट इतने बच्चे थे जो पेपर देने गए थे। सबको गवर्नमेंट Sainik School में सीट चाहिए, और सीट कितनी थी गवर्नमेंट Sainik School की? लगभग आपकी तीन हजार, पांच हजार न्यू Sainik School की मांग लो, मान लीजिए आप एक लाख तैतालीस हजार बच्चे क्या जाएंगे? क्या वो सारे बच्चे बेकार हैं? कुछ नहीं होगा उनका। आप अपने आपके बच्चे ने दो चार छह महीने तैयारी की, उसके बाद पेपर देने गया, और आप अपने बच्चे का कंपैरिजन उन बच्चों से कर रहे हैं जो कई सालों से तैयारी कर रहे हैं। कई सालों से मेरे कहने का मतलब है जिन्होंने तैयारी एक साल से स्टार्ट की, लेकिन उनके पेरेंट्स घर पर उनके पीछे लगातार तैयारी में लगे हुए थे। ये फेलियर सिर्फ बच्चे का नहीं है, फेलियर पेरेंट्स का भी है यहाँ पे, क्योंकि अप, आपको अपने पेरेंट्स के लिए समय देना पड़ेगा, उस पर काम करना पड़ेगा। तो आर्मी में एक अच्छा जाने का Sainik School की एक जो है वो पहली सीढ़ी है, उसमें बहुत सारे मौके हैं। एक लाख तैतालीस हजार जो बच्चे हैं जो यहाँ पे Sainik School, गवर्नमेंट Sainik School में नहीं जा पाएंगे, वो सारे बेकार नहीं है। बस उनके लिए ये है कि आप इस साल की आपकी जो तैयारी थी वो कम थी, आपको अभी थोड़ी सी और जरूरत है तैयारी करने की, क्योंकि आप अभी सिविलियन स्कूल में पढ़ते रहोगे तो एनडीए के निकालने के लिए बाद में आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, और अभी आप सैनिक आरएमएस या RIMC में चले जाओगे तो बाद में आपको बहुत कम मेहनत करनी पड़ेगी। तो मेहनत तो आपको एक बार करनी है, तो बस उसका डिस्क्वालीफाई का मतलब यह है कि आपकी इस बार जो प्रिपरेशन थी वो पर्याप्त नहीं थी, इनकम्प्लीट थी, आपको और तैयारी करनी है। सिक्स, जिन बच्चों की डेट ऑफ बर्थ एक अप्रैल 2013 से लेकर 31 मार्च 2015 के बीच की है, ठीक है, जिन बच्चों की और डेट ऑफ बर्थ 1 अप्रैल 2010 से लेकर 31 मार्च 2012 के बीच की है, ठीक है, जिनकी date of birth first of April 2013 से थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2015 के बीच बीच की है, उनके पास अभी एक और मौका है आरएमएस सिक्स्थ क्लास में, और एक मौका है उनके पास Sainik School क्लास सिक्स्थ का, और इनके पास मौका है आरएमएस नाइन्थ का, और इनके पास मौका है Sainik School नाइन्थ का। तो देर किस बात की? जो तैयारी इनकम्प्लीट रह गई थी, जो कहीं कमी रह गई थी, वो इस बार पूरी करो, ठीक है। तो आपके पास दो तैयारी थे, या तो आप पूरी चार्ट लिस्ट तैयार कर लो या फिर डिमोटिवेट होने की जरूरत नहीं है।
आप डिमोटिवेट हो गए तो बच्चा और ज्यादा डिमोटिवेट होगा। आपको अभी बच्चे से कंधे से कंधा मिलाकर खड़े होना है, बच्चे के कंधे पर हाथ रख के बोलना है कि कोई बात नहीं यार, अगली बार इस बार और करेंगे और इस बार टाइम से शुरू से अपनी तैयारी को स्टार्ट करेंगे और इस बार करना है। जो 40-50 नंबर का गैप इस बार था कट ऑफ में, इस बार इतना लाना है कि कट ऑफ से 20 नंबर और पार जाके गिरेंगे हम, ठीक है। तो अपने बच्चे को तैयारी करिए, लग जाइए। एट राउंड तक का इतना वेट मत करिए कि आपके बच्चे की बाकी तैयारी भी बेकार हो, ठीक है। तो बिल्कुल आप इसके लिए तैयारी कर सकते हैं। आप एक अच्छा मेंटर ढूंढिए उसके साथ और बच्चे को तैयारी में लगा दीजिए। तो ये सेशन हम यहीं स्टॉप करते हैं। जय हिंद, thank you, take care.